हे गाईज वेलकम माई न्यू ब्लोग जैसा कि आप सभी को पता है कि हम अभी आ चुके हैं मोतिहारी जहां से गांधी जी ने अपने सत्यागरा अंदोलन की सुरुवात किये थे तो सबसे पहले हम पोहुचे हैं गांधी जी के ही संग्रालाय में जो कि ए स्टेशन से थोड़ दूड़ पर पड़ती है नाम है गांधी संग्राल है तो अभी हम वहां आ चुके हैं और आगे देखिए हम आप सब कुछ यहां का दिखा रहे हैं में जीम हो वगाइड़ा सब कुछ कैसे क्या है यह यहां गांधी जी के तिन बंदर जो एक के बलता है बुरा मत को एक बलता है बुरा मत करो झाल झाल यहां गांधी जी का यंग एज का इस्टेचू लगा हुआ है जब गांधी जी यहां से सत्यागरा अंदोलन शुरू करने आये थे उस तमय का इनका एक तस्वीर यहां बना कर लगाई गई है काफी अकर्सक के बनाता है इस सत्यागरा पार्क को प्यारा सा हीरन जो दोनों तरफ लगा हुए है अच्छा फोटो किलिक होता है अब चलते हैं गांधी जी के म्यूजियम के तरफ लेके और देखी इसमें गांधी जी के समय के उनके क्या-क्या उसेस इसमें रखे हुए हैं यह यह प्यारा सा हां थी और आगे लिए चलते हैं तब सर्फक यहां का डीम साहब सिर्सक कपीलस ओक जो इसे अधियक्ष है और यहां इनके सच्छी मुख करें आगे अट है यह रहा प्यारा सा म्यूजियम गांधी संग्राले इसमें बहुत सारा गांधी जी को यहां पे ऐसे कौन सा चपल पहने थे क्या क्या पहने थे गांधी जी सब कुछ इसमें मिलेगा सब करे भाद सेथे देसे का मिलोच सा बहांधी दोरा झाल मखवले का मिलेगा तोरा दॉज थे जी जी सब करे पांधीand झाल झाल और यह गांदी जी के समय का चर्खा जिसके बारे में कहा जाता है कि गांदी जी ने खुद बनाया था अपने हाथों से इसे यहां बहुत ही फाजत से रखा हुआ है अब हम आ गया है और सोक अस्तम के तरफ जो कि बहुत ही बड़ा एक पिलर है यह गांदी जी की तस्वीर लगा हुआ है बहुत दूर से यह दिख जाता है इस पर बहुत साइर लोग इस पर चाड़ना तो नहीं चाहिए बट चंपा का फूल जो यहां का परसिद्ध था जश्ट भीन देखे कितना प्यारा सा है बहुत ही आच्छा गांदी जी का यहां पर जीवन से जुड़ा हुआ सब कुछ देखने को मिन्ता है सत्वे जयते गांदी जी ने चंपारन के लिए बहुत कुछ किया उन्होंने यहां बहुत अपसंभर्स भरा जीवन गुजारा पला भीने शेखने को मिन्ता है